अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप लोग सब ठीक होंगे। सुबह का समय हो गया, यहाँ पर उठ गए हैं। आज का ब्लॉगिंग में हम क्या क्या करेंगे आप लोग के पास शेयर करेंगे। अगर मेरा ब्लॉगिंग चैनल आप लोग का पसंद है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आज हम ब्लॉगिंग चैनल में किचन टिप्स लेके आए बहुत ही किचन का पैसा बचत होने वाला है और बहुत ही आपका समय बचेगा, समय और पैसा आपका दोनों बचेगा। चलिए पहले टिप्स हम यहाँ पर चना लेकर के हम दिखाते हैं। यहाँ पर हम चना को रात भर भिगा के रखे थे। देखिए अच्छी तरह से चना फूल गया है। चना को कैसे यहाँ पर हम अंकुरित करेंगे वो हम आप लोग के पास शेयर करेंगे। ज़रूर ये वाला टिप्स आप लोग का पसंद आएगा। पसंद आएगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। गर्मी का सीज़न में अंकुरित बहुत ही अच्छा लगता है खाने में और बहुत ही इसमें एनर्जी भी रहता है। अब यहाँ पर हमें कॉटन का कपड़ा लिए हैं और यहाँ पर अच्छी तरह से हम कपड़ा को भिगा लेंगे। जैसे यहाँ पर एकदम पूरे कपड़ा एकदम भीग जाएगा और यहाँ पर ज़्यादा निचोड़ना नहीं है, हल्का हल्का निचोड़ना है। थोड़ा सा पानी कपड़ा में रहले रहेगा तब जाके बहुत ही जल्दी आपका अंकुरित होगा और गर्मी का सीज़न में बहुत ही जल्दी अंकुरित बन करके तैयार हो जाता है, ज़्यादा समय नहीं लगता है। अब देखिए यहाँ पर हम किस तरह अंकुरित बनाएंगे। अब देखिए यहाँ पर हम उसी प्लेट को हम पानी में फेंक दिए और यहाँ पर हम कपड़ा को बिछा लेंगे। जब भी आप अंकुरित बनाइएगा तो कॉटन का ही कपड़ा लेना है। यहाँ पर टेरी कॉटन का कपड़ा नहीं लेना है। कॉटन का कपड़ा से बहुत ही अच्छी तरह से अंकुरित बनता है और उसमें पानी का नमी रहता है। अब यहाँ पर हम चना को जितना हमको अंकुरित बनाने का है उतना ही हम डालेंगे। अब यहाँ पर हम चना को डाल देंगे और यहाँ पर क्या करेंगे दिखाते हैं। वीडियो में बना रहिएगा, स्किप मत कीजिएगा, तब जाके आप लोग का पता चलेगा यहाँ पर अंकुरित कैसे बनाना है। अब यहाँ पर हम यही कपड़े को हम अच्छी तरह से ढक देंगे चारों तरफ। देखिए यहाँ पर हम चारों तरफ अच्छी तरह से ढक देंगे और ढकने के बाद यहाँ पर जब भी आपका पानी कपड़ा सूख जाएगा तो थोड़ा सा छिड़क देना है या तो हल्का हल्का पानी ऊपर से दे देना है, तब जाके आपका कपड़ा में नमी रहेगा और अंकुरित बनना शुरू हो जाएगा। गर्मी का सीज़न में बहुत ही जल्दी अंकुरित बन जाता है और बहुत ही टेस्टी भी लगता है खाने में और इसमें बहुत ही एनर्जी रहता है। अब यहाँ पर हम अंकुरित बनने के लिए छोड़ देंगे। भी आप अंकुरित बनाइएगा तो इस तरह करके बनाइएगा, ज़्यादा समय नहीं लगेगा। अब यहाँ पर जब भी कपड़ा थोड़ा सा सूखने का लगेगा तो इस तरह करके पानी छिड़का देगा और कपड़ा भीगा हुआ रहेगा तो चना भी अच्छी तरह से भीगा हुआ रहेगा, तब जाके अंकुरित बनेगा। अगले टिप्स के लिए हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर अक्सर क्या होता है, हम लोग का चावल थोड़ा मोड़ा बचिए जाता है तो इस तरह करके अगर चावल को सुखा करके और रखिएगा तो बहुत ही इसमें आपका किचन का भी पैसा बचेगा और बहुत ही अच्छा भी लगता है ये वाला खाने में। अब यहाँ पर हम कैसे इसको बनाएँगे दिखाते हैं आप लोग को। ये वाला हम चावल जो बच गया था तो हम धूप में सूखने दिए थे। और धूप में सूखने के बाद देखिए इस तरह करके हो गया था। अब ये वाला जितना भी छोटा छोटा गांठ जैसा हो गया वो अच्छी तरह से रगड़ लेंगे। रगड़ने से बहुत ही अच्छी तरह से खिला खिला हो जाता है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे दिखाते हैं। वीडियो में बना रहिएगा, स्किप मत कीजिएगा, तब जाके आप लोग का पता चलेगा यहाँ पर हम क्या करेंगे। अब यहाँ पर हम गैस चालू करेंगे और एक कढ़ाई चढ़ाएँगे। देखिए यहाँ पर हम एक कढ़ाई चढ़ाएँगे। यहाँ पर नहीं हम तेल डालेंगे और नहीं यहाँ पर हम दूसरा चीज़, यहाँ पर हम नमक डालेंगे। यहाँ पर थोड़ा सा नमक डालेंगे और नमक गर्म होते ही यहाँ पर हम जो चावल को सुखा करके रखे थे उसको हम डालेंगे। थोड़ा मोड़ा जब भी आपका चावल बच जाता है तो इस तरह करके धूप में सूखने दीजिए। अभी गर्मी का सीज़न है, गर्मी का सीज़न में बहुत ही जल्दी चावल सूख जाता है और बहुत ही अच्छा भी लगता है खाने में। अब देखिए यहाँ पर हम थोड़ा सा दिए हैं और यहाँ पर हम चावल को भून लेंगे। जिस तरह मुरमुरे भूनते हैं उसी तरह एकदम बन करके तैयार हो जाएगा और बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। आप ऐसे ही खा सकते हैं, चाहे चाय से खा सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। अगर ये वाला टिप्स आप लोग का अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। आप लोग जो लाइक करते कमेंट करते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है। लगता है मेरे साथ एक परिवार जुड़ गया उसी तरह। अब देखिए कितना अच्छी तरह से फूट भी गया है। देखिए एकदम जिस तरह मुरमुरे फूटता है उसी तरह यहाँ पर एकदम करेंची करेंची लगता है खाने में। चावल बनाते हैं तो थोड़ा मोड़ा बचिए जाता है तो इस तरह करके बना करके खा सकते हैं। आपका किचन का भी बहुत ही पैसा भी बचत हो जाएगा और आपका बहुत ही इसमें अच्छा भी लगेगा खाने में। अब देखिए यहाँ पर किस तरह एकदम जिस तरह मुरमुरे रहता है मूढ़ी उस तरह एकदम फूट गया है। देखिए एकदम चाहे तो तेल में भी छान सकते हैं, तेल में भी बहुत ही अच्छी तरह से फूटता है। यहाँ पर हम नमक से भुने हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है नमक से भूनने से। अब देखिए किस तरह एकदम आवाज़ हो रहा है, एकदम करेंची करेंची बन करके तैयार हो गया है। चाय से पीजिएगा तो और मज़ा लगता है खाने में और ऐसे ही खाने से और टेस्टी लगता है। जब भी आपका पास चावल बच जाता है तो इस तरह करके बनाइए और इस्तेमाल कीजिए। आपका किचन का बहुत ही पैसा भी बचेगा और ये बर्बाद नहीं होगा और बहुत ही अच्छी तरह से लगबो करता है खाने में। अगर ये वाला टिप्स आप लोग का अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगले टिप्स के लिए हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर हम चार ढक्कन लिए हैं। ये बिस्लेरी वाला ढक्कन है। ये ढक्कन को हम क्या करेंगे दिखाते हैं। बस अभी मेरा टिप्स आप लोग का यदि अच्छा लग रहा है तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। आप लोग जो लाइक करते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है और हमको बहुत ही मन लगता है वीडियो बनाने में। यहाँ पर देखिए ढक्कन जो लिए है तो गैस चूल्हा क्या होता है, इधर उधर घिसकने से बहुत ही जल्दी घिसक भी जाता है और बहुत ही दिक्कत होता है। कभी कभी रबड़ फैल जाता है तो इस तरह करके लगाइए, रबड़ ख़राब नहीं होगा आपका।
यहाँ पर जो गैस चूल्हा में रबड़ लगा हुआ रहता है, उसमें ज़्यादा प्रेशर भी नहीं मिलेगा और आपका रबर एकदम इसमें सुरक्षित रहेगा। ये भी बहुत ही किचन का पैसा आपका बचेगा। अगर रबर ख़राब हो जाता तो एक रबर ख़रीदने में बहुत दिक्कत होता है। अब यहाँ पर देखिए, हम घिसकाते हैं तो ये ढक्कन ही घिसकेगा, ये रबड़ नहीं घिसकेगा। अब देखिए यहाँ पर हम चारों तरफ़ हम लगा लिए हैं, चार ढक्कन लिए हैं तो यहाँ पर चारों तरफ़ हम लगा लिए हैं। इस तरह लगाने से आपका गैस चूल्हा का बहुत ही दिन तक टिकेगा रबर, जल्दी ख़राब नहीं होगा। ये बहुत ही स्लिप भी करता है ऐसे ही रबड़ में रहने से और ढक्कन लगाने से स्लिप नहीं करेगा। अगर ये वाला टिप्स आप लोग का अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। आप लोग जो लाइक करते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है, कमेंट करते हैं तो। और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपका कौन सा कौन सा टिप्स अच्छा लगा। अब देखिए इधर उधर हम घिसकाते हैं तो बहुत ही आसानी से घिसक जा रहा है। और रबड़ में क्या होता है, तेल उल जब गिरता है तो चिपक जाता है, उसमें थोड़ा सा दिक्कत होता है और रबर फैल जाता है और बहुत ही जल्दी ख़त्म हो जाता है। अगले टिप्स के लिए हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर हम मार्केट से कद्दू लेकर के आते हैं, लेकिन कद्दू हम लोग कैसे पहचानेंगे कि फ्रेश कद्दू है क्या ज़्यादा दिन का है। तो इस तरह करके नाखून अगर डुबा करके देखिएगा तो लगेगा ये एकदम फ्रेश कद्दू है, ये ज़्यादा दाना नहीं इसका अंदर। देखिए इस तरह करके डूब जाएगा नाखून। तो जाते हैं मार्केट और मार्केट से ऐसे ही कद्दू खरीद के लाते हैं और फिर घर आके हम लोग जब कद्दू को काटते हैं तो दाना निकलता है, वो अच्छा भी नहीं लगता है खाने में और बहुत ही पैसा भी बर्बाद हो जाता है। जब अच्छा नहीं लगता तो फेंका जाता है। इसीलिए पहले इस तरह करके चेक कर लीजिए। फिर आप अब यहाँ पर हम कद्दू को छील लिए हैं और यहाँ पर कद्दू का आगे वाला पार्ट और पीछे वाला पार्ट दोनों को हम काट के हटा लेंगे। अक्सर क्या होता है, सवेरे सवेरे हम लोग उठने के बाद ही किचन चले जाते हैं। किचन जाने के बाद वहाँ पर हम लोग अपने काम में लग जाते हैं, लेकिन बहुत ही काम रहता है सवेरे सवेरे। तो इसीलिए यहाँ पर इस तरह करके अगर सब्ज़ी शाम को ही काट करके रखिएगा तो आपका बहुत ही काम आसान भी हो जाएगा और आपका समय भी बहुत ही बचेगा। सब्ज़ी काटते समय बहुत ही समय ले लेता है, इसीलिए ये वाला काम पहले ही करके रखने से आपका किचन का काम बहुत ही हल्का हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर हम कद्दू को काट करके रख लेंगे। सवेरे उठेंगे और यहाँ पर हम सब्ज़ी बनाने के लग जाएँगे। नहीं आपका काटना पड़ेगा और नहीं आपका कुछ करना पड़ेगा। यहाँ पर हम अगले टिप्स के लिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर हम बरबट्टी लिए हैं। देखिए बरबट्टी में क्या होता है, एक एक करके काटते काटते बहुत ही समय लग जाता है। यहाँ पर हम एक ही बार कैसे हम काट करके तैयार करेंगे वो हम दिखाते हैं आप लोग को। वीडियो में बना रहिएगा, स्किप मत कीजिएगा, तब जाके आप लोग का पता चलेगा। यहाँ पर हम एक ही बार कैसे हम बरबट्टी को काट करके तैयार करेंगे। देखिए यहाँ पर हम एक बरबट्टी लिए हैं। देखिए एक एक करके काटते काटते एक मिनट दो मिनट लग जाता है इतना सारा बरबट्टी काटने में।
दस से पंद्रह मिनट लगिए जाएगा। तो दस से पंद्रह मिनट हम लोग को बचाने के लिए यहाँ पर हम एक मिनट भी नहीं लगेगा और यहाँ पर हम एक साथ काट करके तैयार कर लेंगे। और किस तरह यहाँ पर हम काटेंगे वो दिखाते हैं आप लोग को। देखिए इतना सारा बरबटी काटे तो एक मिनट लग जाता है। आप किचन का समय बचाना चाहते हैं और पैसा बचाना चाहते हैं तो आपका दोनों बचेगा, समय भी बचेगा और पैसा भी बचेगा। अब यहाँ पर हम सब बरबट्टी को हम एक एक करके इकट्ठा कर लेंगे। उसके बाद दिखाते हैं कैसे हम काटेंगे, वो भी एक मिनट भी नहीं लगेगा और आपका इतना सारा बरबट्टी काट करके तैयार हो जाएगा। आपका किचन का काम बहुत ही आसान भी हो जाएगा और समय भी बहुत ही बचेगा। एक काम के लिए समय अगर बचता है तो दूसरे काम हम लोग तुरंत कर लेते हैं, लेकिन एक ही काम में हम लोग घंटों लगाते हैं तो बहुत ही दिक्कत होता है। इसीलिए ये वाला हम टिप्स लेकर आए हैं, आप लोग के पास शेयर कर रहे हैं। ज़रूर ये वाला टिप्स आप लोग का पसंद आएगा। पसंद आएगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। बरबट्टी को हम इकट्ठा करने के बाद यहाँ पर हम एक रबर बैंड लगा लिए हैं और बरबट्टी को जो आगे वाला पार्ट है वो हम काट करके हटा लेंगे और बहुत ही आसानी से यहाँ पर कट करके तैयार हो जाएगा। देखिए यहाँ पर एक ही साथ इतना सारा बरबट्टी काट करके तैयार हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर हम दिखाते हैं किस तरह यहाँ पर हम काटेंगे। इतना सारा बरबट्टी एक साथ काट करके तैयार हो जाएगा। आपका घंटों का काम मिनटों में बन करके तैयार हो जाएगा। यहाँ पर हम सब बरबट्टी को एक ही साथ काट करके हम तैयार कर लिए हैं। देखिए इतना सारा बरबट्टी एक मिनट भी नहीं लगेगा और कट करके तैयार हो जाएगा और आपका बहुत ही समय भी बच जाएगा। यही वाला काम अभी हम एक घंटे लगाते हैं तो दूसरा काम भी करना पड़ता है हम लोग को, इसीलिए समय बचाना है तो इस तरह कीजिए, आपका बहुत ही समय बचेगा। देखिए यहाँ पर हम इतना सारा बरबट्टी एक ही साथ हम काट करके तैयार कर लिए हैं। अब यहाँ पर हम एक बोतल लेंगे। ये बोतल को हम क्या करेंगे दिखाते हैं। अक्सर क्या होता है गर्मी का सीज़न में बहुत ही दिक्कत होता है फ्रिज में रखने में। फ्रिज में बहुत ज़्यादा सामान भरा हुआ रहता है, इसीलिए यहाँ पर हम एक छोटा सा बोतल लिए हैं। अब बोतल को हम काट करके यहाँ पर हम किस चीज़ के लिए इस्तेमाल करेंगे दिखाते हैं आप लोगों को। अब देखिए यहाँ पर हम कट लगा लिए हैं, इतना ही हम कट लगाएंगे, थोड़ा बड़ा ही हम यहाँ पर रखेंगे। अब देखिए यहाँ पर हम कट लगा लिए हैं। अब इस बोतल को हम जो बरबट्टी को हम काट करके रखे हैं उसको हम डालेंगे। अक्सर क्या होता है गर्मी का सीज़न में जगह नहीं बचता है, बहुत सारा सामान रहता है फ्रिज में, तो इस तरह करके बोतल में भर करके रख लीजिए। आपको जब सब्ज़ी बनाने का मन करेगा तब यहाँ से निकाल करके आप बना सकते हैं। और इस तरह करके बनाने से आपका बहुत ही समय भी बचेगा और फ्रिज का जगह भी बचेगा, दोनों काम आपका बचेगा और नहीं आपका सब्ज़ी बर्बाद होगा। यहाँ पर अगर सब्ज़ी सप्ताह दिन भी रखिएगा तो आपका सब्ज़ी ख़राब नहीं होगा। जब भी आपका सब्ज़ी बनाने का रहेगा तो फ्रिज से निकाल करके आप बना सकते हैं। अब यहाँ पर ऊपर वाला जो पार्ट है उसको हम अंदर करके घुसा लेंगे और हम अच्छी तरह से पैक कर लिए हैं। सब्ज़ी आपका ज़रा सा भी यहाँ पर ख़राब नहीं होगा और नहीं आपका पैसा बर्बाद होगा। अब देखिए कितना सुंदर यहाँ पर हम पैक कर दिए और ढक्कन बंद कर देंगे। ये एक छोटा सा ऑर्गेनाइजर बन करके तैयार भी हो गया है। फ्रिज में अगर जगह कितनों नहीं रहता है तो इस तरह करके रखिए, बहुत सारा आपका सामान रहेगा फ्रिज में। अगर ये वाला टिप्स अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा Soni Home Vlogs चैनल में। फिर हम अगले टिप्स इसी तरह लेकर के।